दोस्तों, पाकिस्तान के एक गांव की बात है जहां के तमाम लोग मुसलमान थे। इस गांव में एक नेक और शरीफ सरदार रहता था जो गरीबों से बेपनाह मोहब्बत करता था और हमेशा उनकी मदद के लिए तैयार रहता था। वो अपनी शराफत और दर्दमंदी के बाइस गांव भर में इज्जत की निगाह से देखा जाता था। लेकिन उसकी बीवी उसके बिल्कुल बरक्स थी। वो न सिर्फ बदतमीज और बदअखलाक थी बल्कि गरीब लोगों से नफरत भी करती थी। उसका रवैया हमेशा तकब्बुर और गुरूर से भरा रहता और वो चाहती थी कि सरदार भी गरीबों से दूर रहे। सरदार का एक बेटा भी था, लेकिन वो बहुत जिद्दी और नाफरमान था। वो ज्यादातर वक्त आवारा गर्दी में गुजार देता था और अपनी जिंदगी के मकसद से बेखबर था। इसी गांव में एक गरीब दूधफरोश भी रहता था, जिसकी दो बेटियां थीं। उनमें से एक बेटी का नाम आयशा था। आयशा के माँ-बाप अनपढ़ थे और उन्हें कभी कुरान पाक पढ़ने या दीन की तालीम हासिल करने का मौका नहीं मिला था। वो देहाती लोग थे जिनकी सारी जिंदगी कामकाज और मजदूरी में गुजर गई थी। लेकिन उनकी ख्वाहिश थी कि उनकी बेटी आयशा कुरान पाक सीखे और दीन के रास्ते पर चले। आयशा के वालिद की सबसे बड़ी तमन्ना ये थी कि आयशा कुरान पाक को हिफ्ज़ करे और जब वो बड़ी हो तो उन्हें हज कराए। आयशा के वालिद ने उसे कारिया के पास छोड़ दिया, जो बच्चों को कुरान पाक पढ़ाने वाली एक नेक खातून थी। आयशा ने अपनी तालीम का आगाज़ किया और इंतहाई मेहनत से कुरान पाक को सीखने लगी। सिर्फ तेरह साल की उम्र में आयशा ने कुरान पाक मुकम्मल हिफ्ज़ कर लिया। जब उसने ये खुशखबरी अपने वालिदैन को सुनाई तो उनकी खुशी की कोई हद न रही। उन्होंने फौरन अपनी बेटी के सदके उतारे और अल्लाह का शुक्र अदा किया। अगरचे वो लोग गरीब थे, लेकिन ये मौका इतना खुशी का था कि आयशा के वालिद ने फैसला किया कि वो पूरे गांव को दावत देंगे और सबको इस खुशी में शरीक करेंगे। आयशा के वालिद ने ये फैसला पहले ही कर लिया था कि जैसे ही उनकी बेटी कुरान हिफ्ज़ कर लेगी, वो गांव भर की दावत करेंगे। इसलिए जैसे ही आयशा ने कुरान मुकम्मल किया, अगले ही दिन उन्होंने पूरे गांव की दावत की। सब लोग इस खुशी में शरीक होने के लिए उनके घर आए। गांव का सरदार भी इस दावत में मौजूद था। जब खाने से फारिग हो गए तो सरदार ने आयशा को अपने पास बुलाया। आयशा सादगी और एहतराम के साथ सरदार के पास गई और सरदार ने उसे अपने करीब एक खाली कुर्सी पर बिठाया। फिर उसके सर पर शफकत से हाथ रखा और दुआएं दी।
सरदार ने अपनी जेब से एक हजार रुपए का नोट निकाला और आयशा के हाथ में दे दिया। उस वक्त हजार रुपए की बहुत ज्यादा अहमियत थी और ये रकम आज के दस हजार रुपए के बराबर समझी जाती थी। आयशा ने जब ये रकम देखी तो उसने फौरन कहा, मुझे ये पैसे नहीं चाहिए, आप बस मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह मुझे कुरान पाक पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। सरदार ये बात सुनकर हैरान और खुश हो गया। इतनी कम उम्र में इतनी खूबसूरत बातें सुनकर उसका दिल खुशी से भर गया। वो दिल ही दिल में आयशा की मासूमियत और नेक नियति की तारीफ कर रहा था और ठंडी आह भर कर बोला, बेटी, ये पैसे मैंने तुम्हें इनाम के तौर पर दिए हैं। जब भी कुरान पढ़ो, मेरे बेटे के लिए भी दुआ करना कि अल्लाह उसे भी कुरान पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। वो hafiz quran तो नहीं बन सकता, लेकिन अगर वो नाजिरा कुरान पढ़ ले तो ये भी मेरे लिए बहुत बड़ी बात होगी। आयशा ने आमीन कहा और वहां से चली गई। लेकिन सरदार के दिल में आयशा की मासूमियत और ईमान की रोशनी ने गहरा असर छोड़ा। न जाने इस hafiz quran ladki में ऐसा क्या था कि सरदार उसे देखकर दिल ही दिल में मुस्कुराता रहा। सरदार का गुलाम जो उसके साथ था, उसने हैरत से पूछा, सरदार, आप क्यों मुस्कुरा रहे हैं? सरदार ने मुस्कुराते हुए कहा, कुछ खास बात नहीं। आम तौर पर सरदार की आदत थी कि वो किसी के घर ज्यादा देर तक नहीं बैठता था, लेकिन आज का दिन कुछ अलग था। सरदार वहीं बैठा रहा, यहाँ तक कि तमाम मेहमान अपने अपने घरों को चले गए। उसने यहाँ तक कि अपने गुलाम को भी वापस भेज दिया, लेकिन खुद वहीं मौजूद रहा। ये देखकर आयशा का वालिद बहुत परेशान हो गया। वो समझ नहीं पा रहा था कि आखिर सरदार अभी तक उनके घर क्यों बैठा है। सरदार ने आयशा के वालिद को अपने पास बुलाया और कहा, मेरी बात गौर से सुनो। आयशा का बाप, जो कि गांव का एक गरीब दूधफरोश था, फौरन सरदार के हुक्म पर अमल करते हुए जमीन पर बिछाई गई चटाई पर बैठ गया। मगर सरदार ने उसे फौरन रोका, उठाया और इज्जत और मोहब्बत के साथ अपने सामने रखी हुई कुर्सी पर बिठा दिया। सरदार के इस अमल पर आयशा का वालिद हैरान हुआ, लेकिन वो कुछ न बोला और खामोशी से सरदार के चेहरे को देखने लगा। सरदार ने बड़े संजीदा लहजे में कहा, तुम अपनी बेटी आयशा को मेरी अमानत समझकर उसकी परवरिश करो। ये बात सुनकर गरीब शख्स की आंखों में हैरानी और परेशानी के आसार नुमाया हो गए। उसने धीमे लहजे में पूछा, सरदार साहब, आप क्या कह रहे हैं? मैं कुछ समझ नहीं पा रहा हूँ।
सरदार ने मुस्कुराते हुए वजाहत की, मैं चाहता हूँ कि आयशा जैसी नेक hafiz quran ladki मेरे घर की बहू बने। मेरे दिल में ये बात है कि वो हमारे खानदान का हिस्सा बने और हमारे घर को बरकतों से भर दे। ये बात सुनते ही आयशा के बाप के चेहरे पर हैरत तारी हो गई। उसके लिए ये बात नाकाबिल यकीन थी कि एक गरीब दूध बेचने वाले की बेटी को गांव के सरदार के खानदान की बहू बनने का मौका मिल रहा है। वो सरदार के चेहरे को खाली नज़रों से देखने लगा और सोचने लगा, मैं एक आम गरीब आदमी हूँ, मेरी क्या औकात कि मेरी बेटी इस सरदार खानदान का हिस्सा बने। कुछ देर तक वो यूं ही चुपचाप सरदार को देखता रहा, गोया अल्फाज उसके लबों पर आकर रुक गए हों। सरदार ने जब आयशा के बाप की खामोशी को महसूस किया तो उसे लगा शायद वो अपनी बेटी का रिश्ता देने के लिए तैयार नहीं है। सरदार ने उसकी उलझन को समझते हुए कहा, तुम्हें फैसला करने के लिए वक्त दरकार है, तो अच्छी तरह सोच लो। लेकिन गरीब बाप के लिए ये पेशकश ठुकराना मुमकिन न था। वो सरदार के हुक्म को रद्द करने का सोच भी नहीं सकता था। उसने झिझकते हुए फौरन जवाब दिया, सरदार साहब, आप जो चाहे वही होगा। मेरी बेटी अब आपकी अमानत है, जब चाहे आप उसे अपने घर ले जा सकते हैं। जब आयशा के वालिद ने ये बात अपनी बीवी को सुनाई तो उस वक्त आयशा भी करीब ही मौजूद थी और सब कुछ सुन रही थी। ये बात सुनते ही आयशा की आंखों से आंसू छलक पड़े। वो फौरन अपने वालिद के गले लग गई और रोते हुए कहने लगी, अब्बू, मैं आपको छोड़कर कहीं नहीं जाऊंगी। आप मुझे खुद से कैसे जुदा कर सकते हैं? ये सुनकर आयशा के वालिद का दिल भर आया। उन्होंने अपनी बेटी को प्यार से गले लगाया और कहा, मेरी प्यारी बेटी, मैं अभी तुम्हें कहीं नहीं भेज रहा। तुम अभी हमारे साथ ही रहोगी। बहुत साल बाकी हैं, तुम इन बातों को दिल पर मत लो। ये सुनकर आयशा को कुछ सुकून मिला और वो दोबारा अपनी जिंदगी मामूल के मुताबिक गुजारने लगी। वो बहुत नेक थी और हमेशा कुरान की तिलावत में मसरूफ रहती थी। उठते बैठते, काम करते, हर वक्त उसकी ज़बान पर कुरान के अल्फाज रहते थे। आयशा के नेक किरदार और हुस्न सलूक की वजह से गांव के बच्चे भी उसके पास कुरान पढ़ने के लिए आने लगे। वो बच्चों को मोहब्बत और सब्र से तालीम देती और उनके दिलों में कुरान से मोहब्बत पैदा करने की कोशिश करती।
दूसरी तरफ जब सरदार ने अपनी बीवी को आयशा के रिश्ते की बात सुनाई तो वो आगबूला हो गई। उसने गुस्से से कहा, आपका दिमाग खराब हो गया है। हम इतने अमीर हैं और आप एक गरीब दूध बेचने वाले की बेटी को अपने घर की बहू बनाना चाहते हैं? कुछ तो अपनी हैसियत और इज्जत का ख्याल करें। वो लड़की अभी बच्ची है और जब बड़ी होगी तब क्या पता उसकी तरबियत कैसी हो। गरीब घराने में पलने वाली लड़की को हमारे खानदान का हिस्सा कैसे बनाया जा सकता है? सरदार ने बीवी की बातों को सब्र से सुना और नरम लहजे में जवाब दिया, मैं उस लड़की और उसके वालिदैन को अच्छी तरह जानता हूँ। उनकी दयानत और नेकी की गवाही पूरा गांव देता है। बेहतर होगा कि तुम अपने बेटे की तरबियत पर ध्यान दो, कहीं ऐसा न हो कि वो हमारे हाथ से निकल जाए। सरदार का बेटा इकलौता होने के बाइस बहुत जिद्दी और बिगड़ता जा रहा था। सरदार ने उसे गांव के मौलवी साहब के पास कुरान पढ़ने के लिए भेजना शुरू किया था, मगर वो पढ़ाई से ज्यादा आवारागर्दी में दिलचस्पी लेता था। वो घर से तो कुरान पढ़ने के बहाने निकलता, मगर रास्ते में अपने आवारा दोस्तों के साथ खेलकूद में मशगूल हो जाता। एक दिन सरदार ने मौलवी साहब के पास जाकर अपने बेटे के बारे में पूछा। मौलवी साहब से मालूम हुआ कि उसका बेटा कई दिनों से मदरसे नहीं आ रहा था। मौलवी साहब ने बताया, आपके बेटे ने दस दिन पहले मुझसे छुट्टी ली थी। उसने कहा था कि उसकी माँ को हार्ट अटैक हुआ है और वो घर में अकेला है, इसलिए उसकी माँ उसे अपने पास हर वक्त बिठाए रखती है और वो उसे देखकर सुकून महसूस करती है। मौलवी साहब ने आगे कहा, मैं आज ही आपके घर अयादत के लिए आने का सोच रहा था ताकि आपकी बीवी की खैरियत दरियाफ्त कर सकूं। ये सुनकर सरदार के चेहरे का रंग उड़ गया। वो हैरानी में पड़ गया और सोचने लगा, हार्ट अटैक? कैसा हार्ट अटैक? मेरी बीवी तो बिल्कुल ठीक है। सरदार ने मौलवी साहब से कुछ न कहा और खामोशी से अपने घर वापस आ गया। रास्ते भर वो इसी सोच में गुम रहा कि उसका बेटा कहाँ जा रहा था और उसने झूठ क्यों बोला। सरदार जब घर पहुंचा तो गुस्से और इज़्तिराब में था। उसे अपने बेटे के झूठ बोलने का इल्म हो चुका था और उसके दिल में एक तूफान बरपा था। वो घर के सहन में बैठकर बेचैनी से अपने बेटे के आने का इंतजार करने लगा। जैसे ही बेटा घर आया, सरदार ने उसे सख्त नजरों से घूरा और दहाड़ते हुए पूछा, आज कहाँ थे? लड़के ने झूठ गढ़ते हुए कहा, अब्बा, मौलवी साहब ने आज बहुत ज्यादा सबक दिया था, इसलिए याद करने में देर हो गई। ये बात सुनकर सरदार का गुस्सा काबू से बाहर हो गया।
उसने बगैर कुछ कहे जोर से बेटे के चेहरे पर थप्पड़ मारा, जिसकी गूंज पूरे घर में सुनाई दी। लड़का थप्पड़ खाकर जमीन पर जा गिरा। ये शोर सुनकर सरदार की बीवी कमरे से बाहर आई और चिल्लाते हुए बोली, मेरे बच्चे को क्यों मार रहे हो? आखिर उसने क्या किया है? सरदार ने गुस्से में कहा, इससे खुद पूछो कि ये मौलवी साहब को क्या कहकर पढ़ाई से भागा है। ये मौलवी साहब को ये झूठ बोल कर आया है कि तुम्हें हार्ट अटैक हुआ है और तुम आखिरी दिनों में मुझे देखना चाहती हो। ये बात सुनते ही बेटे की माँ का चेहरा गुस्से से सुर्ख हो गया। उसने भी बेटे को धक्का देते हुए कहा, शर्म नहीं आती तुम्हें? अपनी माँ के बारे में ऐसा झूठ बोलते हो? लड़के के चेहरे पर खौफ और पशेमानी के आसार नजर आने लगे। मगर जैसे ही सरदार ने उसे मजीद डांटना शुरू किया, वो रोने लगा और बोला, अब्बा, मौलवी साहब झूठ बोल रहे हैं। वो सारा दिन हमसे अपने घर की सफाई करवाते हैं और हर वक्त काम लेते हैं, इसलिए मैं वहां नहीं जा रहा था। ये सुनकर माँ का दिल पिघल गया। वो फौरन बेटे को गले से लगाकर बोली, मेरे बच्चे, तुम फिक्र न करो, मैं तुम्हारे अब्बा से बात करती हूँ। फिर वो सरदार की तरफ मुड़ी और बोली, आप गांव के सरदार हैं, जाकर उस मौलवी से पूछे कि वो बच्चों से इतना काम क्यों करवाता है। क्या ये तालीम देने का तरीका है? माँ अपने बेटे को लेकर अंदर चली गई और सरदार अपने सर को दोनों हाथों से थामे बैठ गया। वो सोचने लगा, मैंने ये चाहा था कि मेरा बेटा दीन की तालीम हासिल करे, मगर ये तो मेरी इज्जत को ही डुबो रहा है। सरदार ने अपने बेटे के लिए किसी और मौलवी से बात की, मगर किसी ने भी पढ़ाने की जिम्मेदारी कबूल न की। दिन गुजरते गए और उसका बेटा आवारा लड़कों की सोहबत में मजीद बिगड़ता चला गया। दूसरी तरफ आयशा अपने घर में मुकम्मल तौर पर दीन की तालीम और इबादत में मसरूफ थी। वो पांच वक्त की नमाज अदा करती और हर वक्त कुरान की तिलावत में मसरूफ रहती। कुछ साल गुजर गए और जब आयशा अठारह साल की हो गई तो सरदार उसके घर गया। आयशा उस वक्त बच्चों को कुरान पढ़ा रही थी। ये देखकर सरदार के चेहरे पर खुशी की लहर दौड़ गई। उसने कुछ रकम आयशा के हाथ में रखी और कहा, ये पैसे अपने लिए कपड़े खरीदने के लिए रख लो। आयशा के बाप ने रकम लेने से इनकार करने की कोशिश की, मगर न जाने क्यों वो खामोश हो गया। उसके दिल में ये खौफ था कि अगर सरदार वाकई आयशा का रिश्ता मांगने आ गया तो वो क्या करेगा।
वो अपनी नेक सत बेटी को एक शराबी और आवारा लड़के के साथ ब्याहने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। वो अपनी नेक शरीफ बेटी को एक शराबी और आवारा लड़के के साथ ब्याहने के बारे में सोच भी नहीं सकता था। जब सरदार घर वापस आया और अपनी पत्नी को बताया कि उसने आयशा को कुछ पैसे दिए हैं, तो सरदारनी गुस्से से फट पड़ी। तुम अभी तक वही बातें कर रहे हो? वह गरीब घर की लड़की हमारी बहू कैसे बनेगी? सरदार का बेटा, जो ये बातें सुन रहा था, अपने कमरे में गुस्से से भरा हुआ चला गया। उसे आयशा से गंभीर नफरत थी, क्योंकि उसके पिता हर वक्त उसे आयशा की मिसाल देते रहते थे। जब बेटे को पता चला कि उसके पिता ने बचपन में ही उसका रिश्ता आयशा से तय कर दिया था, तो उसका गुस्सा आसमान को छूने लगा। वह अपने दोस्तों के पास गया और कहने लगा, इस गरीब की लड़की की क्या हैसियत कि वह मुझ जैसे रईसजादे के साथ रिश्ता जोड़े। गुस्से में उसने कहा, मैं इस लड़की को अपने काबिल तो क्या, किसी के भी काबिल नहीं छोड़ूंगा। उसके दिल में बदला लेने की आग भड़क उठी और उसने अपने आवारा दोस्तों के साथ मिलकर एक खतरनाक योजना बनाई। एक शाम जब आयशा अपने घर में कुरान की तिलावत कर रही थी, तो उसके दिल में अजीब सी बेचैनी पैदा होने लगी। उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कोई बड़ा हादसा होने वाला है। मगरिब का वक्त करीब था कि अचानक एक छोटा लड़का दौड़ता हुआ आया और चीख कर बोला, तुम्हारे अब्बू की दुकान में आग लग गई है और वह अंदर फंस गए हैं। यह खबर सुनते ही आयशा की माँ और बहन दौड़ती हुई दुकान की तरफ गईं। आयशा भी उनके पीछे जाना चाहती थी, मगर माँ ने उसे रोक दिया और कहा, बेटा, तुम घर पर रहो और अपने पिता के लिए दुआ करो, हम अभी आते हैं। आयशा अकेली घर में रह गई। अचानक उसने दीवार के पीछे से किसी के कदमों की आवाज सुनी। जैसे ही उसने पीछे मुड़कर देखा, उसकी आत्मा कांप गई। गांव के आवारा और बदकार लड़के दीवार फांदकर उसके घर में दाखिल हो चुके थे। वे लड़के आयशा को देखकर ऊंची आवाज में हंसने लगे। आयशा ने डर के बावजूद हिम्मत करते हुए कहा, कौन हो तुम लोग? लेकिन उनमें से एक लड़के ने दरवाजे की कुंडी बाहर से बंद कर दी, ताकि आयशा बाहर न जा सके और न ही किसी को मदद के लिए बुला सके। आयशा ने कुरान को अपने सीने से लगा लिया और अल्लाह से मदद की दुआ करने लगी।
उसका दिल डर से रहा था, मगर उसने खुद को मजबूत करने की कोशिश की। उन लड़कों की नीयत साफ जाहिर थी और आयशा को अंदाजा हो गया था कि वे क्या करने आए हैं। आयशा के दिल में डर और बेबसी का तूफान मच रहा था। उसने अपनी जिंदगी में कभी इतनी बर्बरता महसूस नहीं की थी जितनी इस रात उसे हो रही थी। जब वे लड़के दरवाज़ा बंद करके अंदर दाखिल हुए और हंसते हुए उसकी तरफ बढ़ने लगे तो आयशा का दिल दहल गया। उसके कदम पीछे हटते जा रहे थे और आंखों से आंसू बहने लगे थे। वह बार बार अल्लाह से मदद की दुआ कर रही थी और चीख चीख कर पुकार रही थी, लेकिन गांव के सुनसान माहौल में उसकी आवाज़ कहीं दबती जा रही थी। एक लड़के ने आगे बढ़कर बदतमीजी से कहा, हम यहाँ सिर्फ तुम्हारी इज्जत को तार तार करने आए हैं। यह सुनकर आयशा का दिल डर से फटने लगा और उसकी आंखों के सामने अंधेरा छाने लगा। वह कमरे के कोने में सिमट कर बैठी रही, लेकिन वे लड़के धीरे धीरे उसके करीब आते जा रहे थे। आयशा की चीखों और दुआओं का सिलसिला जारी था कि अचानक दरवाजे पर जोर से दस्तक हुई। आयशा तेजी से दरवाजे की तरफ दौड़ी। उन लड़कों ने भी दरवाजे की तरफ देखा और घबराहट में एक दूसरे को धकेलने लगे। आयशा की उम्मीद बंध गई थी कि शायद अल्लाह ने उसकी दुआ सुन ली है। दरवाज़ा बाहर से खुला, क्योंकि आने वाले को पता था कि दरवाज़ा बंद है। जैसे ही दरवाज़ा खुला, सामने सरदार साहब खड़े थे। आयशा ने डर और हैरानी के मारे एक सांस में सब कुछ समझने की कोशिश की। वह जल्दी से सरदार के पीछे छिप गई। लड़कों के चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी और वे घबराकर भागने लगे। सरदार ने उनमें से एक की शक्ल अच्छी तरह देख ली थी। वह यह सोचकर दंग रह गया कि उसके गांव के लड़के किस कदर गिर चुके हैं कि एक मासूम लड़की की इज्जत पर हाथ डालने की जुर्रत कर रहे हैं। जल्द ही यह बात पूरे गांव में फैल गई कि कुछ आवारा लड़के आयशा के घर में घुस गए थे जब वह अकेली थी। लोग चहकने लगे कि शायद लड़की के साथ कुछ बुरा हो गया हो। गांव वालों के बीच अफवाहें घूमने लगी कि सरदार की दुकान में आग भी कोई हादसा नहीं, बल्कि साजिश का हिस्सा थी। जब यह बात सरदार की पत्नी के कानों तक पहुंची तो वह भी आयशा के चरित्र पर शक करने लगी।
सरदार के बेटे ने भी मौके का फ़ायदा उठाया और कहने लगा, मैं ऐसी बदकार लड़की से शादी नहीं कर सकता। सरदार को यह सुनकर गंभीर हैरानी हुई कि उसके बेटे को सारी बातों का कैसे पता चला। बेटे ने गुस्से में मुंह फेर लिया और अपने पिता से बात करने से इनकार कर दिया। अगले ही रोज सरदार ने उन आवारा लड़कों को अपने डेरे पर बुलाया और खूब मारा। उन्होंने पहले मजम्मत की, लेकिन सरदार का गज़ब बर्दाश्त न कर सके और आखिरकार सब कुछ उगल दिया। एक लड़के ने कहा, यह सब कुछ आपके बेटे के कहने पर किया था ताकि वह आयशा को आपकी नज़रों में गिरा सके और आपको उसे छोड़ने पर मजबूर कर दे। यह सुनकर सरदार का दिल जैसे दहल गया। उसने अफसोस और दुख से कहा, मुझे इस लड़की पर अपनी औलाद से भी ज्यादा भरोसा था। वह कभी भी अपने किरदार को मैला नहीं कर सकती थी। सरदार ने बेटे को सख्त लहजे में कहा, यही वह लड़की है जो इस घर की बहू बनेगी और यही लड़की तुझे सुधार सकती है। अगर तुमने इनकार किया तो तुम्हें जायदाद से एक पैसा भी नहीं मिलेगा। बेटे के पास कोई चारा न था। सरदार का हुक्म आखिरी फैसला था और वह मजबूरन इस शादी के लिए मान गया। सरदार रिश्ता मांगने के लिए आयशा के घर पहुंचा। आयशा के माँ-बाप सख्त परेशानी में मला थे। वह न तो इनकार कर सकते थे और न ही यह रिश्ता दिल से स्वीकार कर पा रहे थे। उनके लिए यह बात नाकाबिले बर्दाश्त थी कि उनकी नेक सद बेटी की शादी एक शराबी और आवारा लड़के से हो। दूसरी तरफ आयशा खुद भी इस रिश्ते से गंभीर खौफजदा थी। वह इस सूरत हाल को कबूल करने के लिए तैयार नहीं थी, लेकिन उसके माँ-बाप सरदार को इनकार करने की हिम्मत न कर सके। यूं आयशा का निकाह सरदार के बेटे के साथ हो गया। निकाह के बाद आयशा को रुखसत करके उसके ससुराल भेज दिया गया। वह अंदर ही अंदर खौफ और बेबसी का शिकार थी। उसका दिल डर से कांप रहा था और आंखों में आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। जब वह अपने नए घर पहुंची तो सरदार का बेटा अभी तक कमरे में नहीं आया था। वह ज़हनी और जिस्मानी तौर पर थकी हुई थी और बिस्तर पर लेट गई। उसकी आंखें बंद हो चुकी थी, लेकिन दिल की धड़कनें तेज हो रही थी। अचानक दरवाज़ा जोर से खुला और सरदार का बेटा लड़खड़ाते कदमों के साथ कमरे में दाखिल हुआ।
आयशा फौरन सीधी होकर बैठ गई। उसके दिल में खौफ की एक नई लहर दौड़ गई। जैसे ही वह उसके करीब आया, आयशा को उसके मुंह से शराब की बदबू महसूस हुई। वह गुस्से और नफरत से एक ही झटके में उससे दूर हो गई। सरदार का बेटा नशे की हालत में होश खो बैठा था और उसका गुस्सा काबू से बाहर हो चुका था। वह आयशा पर बुरी तरह चिल्लाने लगा और गलीज़ गालियां देने लगा, जैसे अपनी तमाम महरूमियों और नाकामियों का बदला इस मासूम लड़की से लेना चाहता हो। वह चीखते हुए आयशा को ताने देने लगा कि तुम्हें पढ़ना आता है, तुम मुझसे बेहतर हो और सारी जिंदगी तुम्हारी तरह के लोग ही मेरे बाप की नज़रों में मुझे बेआबरू बनाते रहे हैं। फिर अचानक वह आगे बढ़ा और आयशा के चेहरे पर जोरदार थप्पड़ मारना शुरू कर दिए। हर थप्पड़ के साथ आयशा का दिल टूट रहा था और वह खुद को बेबस महसूस कर रही थी, जैसे इस पर होने वाले जुल्म की कोई इंतहा न हो। उसके आंसू रुकने का नाम नहीं ले रहे थे और वह सोचने लगी कि आखिर उसे किस जुर्म की सजा मिल रही है। जब उसका पति थक कर चुप हो गया तो वह नशे की हालत में बिस्तर पर उन्मुख मुंह जा गिरा और बेहोश होकर सो गया। कमरे में सिर्फ आयशा की सिसकियां गूंज रही थी। वह खौफ से कांप रही थी और दिल ही दिल में अल्लाह से मदद की दुआ मांग रही थी। उसे अपने रब के सिवा कोई सहारा दिखाई न दे रहा था। उसने कांपते हुए हाथों से कुरान पाक को उठाया, उसे अपने सीने से लगा लिया और कमरे के एक कोने में सिमट कर बैठ गई। वह कुरान की तिलावत करने लगी और उसके दिल का बोझ कुछ हल्का होने लगा। खौफ आहिस्ता आहिस्ता कम हो रहा था और उसके दिल को सुकून मिलने लगा, जैसे अल्लाह की रहमत ने उसे अपने हसार में ले लिया हो। जैसे जैसे आयशा की तिलावत की आवाज़ होती गई, उसके पति की नींद में खलल आने लगा। उसकी नींद में बेचैनी पैदा हो गई और वह गुस्से से बिदक गया। आंखों में लालिमा और चेहरे पर गीज व गज़ब के साथ वह आयशा की तरफ देखने लगा, जो कुरान पाक की तिलावत में मसरूफ थी। वह आग बगोला होकर चिल्लाया, बड़ी नेक बनी फिरती हो। यह सब कुछ तुम सिर्फ मुझे नीचा दिखाने के लिए कर रही हो। तुम्हें इल्म हासिल है, लेकिन मेरे पास नहीं। सारी जिंदगी मेरे बाप ने मुझे तुम जैसे लोगों के ताने दिए हैं, लेकिन आज मैं तुम्हें सबक सिखाऊंगा। यह कहते हुए उसने गुस्से में एक चाकू उठाया और आयशा की तरफ बढ़ा।
उसके इरादे खतरनाक थे और आंखों में जुनून स्पष्ट था। आयशा का दिल खौफ से कांपने लगा, लेकिन उसने हिम्मत न हारी। उसने कुरान पाक को मजबूती से अपने सीने से लगा लिया और रोते हुए अल्लाह से फरियाद करने लगी, या अल्लाह, मेरी मदद फरमा। वह दुआ मांगती रही और उसके आंसू बहते रहे। अचानक घर के अंदर एक अजीब शोर उठा। सरदार और उसकी बीवी अपने कमरे में सो रहे थे कि अचानक चीख पुकार सुनकर घबराकर उठ बैठे। वे दोनों फौरन अपने बेटे के कमरे की तरफ दौड़े। दरवाज़ा अंदर से बंद था और उन्होंने कर्मचारियों को बुलाया ताकि दरवाज़ा खोला जा सके। जब दरवाज़ा खोला गया तो अंदर का मंजर देखकर सबके होश उड़ गए। सरदार का बेटा फर्श पर तड़प रहा था और उसके करीब चाकू गिरा हुआ था। आयशा एक कोने में समट कर बैठी थी, कुरान पाक को अपने सीने से लगाए रो रही थी। सरदार की बीवी बेटे की यह हालत देखकर बौखला गई और आयशा पर चिल्लाने लगी, यह सब तुम्हारी वजह से हुआ है। वह अपने बेटे को उठाने की कोशिश करने लगी, लेकिन उसकी हालत बिगड़ती जा रही थी। हैरत की बात यह थी कि न उसके जिस्म पर कोई ज़ख्म का निशान था और न ही कोई चोट नजर आ रही थी। सरदार ने आयशा से पूछा कि आखिर हुआ क्या था। आयशा ने रोते हुए सारा मजमून बयान किया कि उसका पति उसे नुकसान पहुंचाने की नीयत से चाकू लेकर उसकी तरफ बढ़ा था, लेकिन जैसे ही उसने कुरान पाक को सीने से लगाया और अल्लाह से मदद मांगी, अजीब वाकियात पेश आने लगे। सरदार के बेटे को फौरन अस्पताल ले जाया गया, लेकिन डॉक्टर भी उसकी हालत देखकर हैरान थे। न उसे दिल का दौरा पड़ा था और न ही कोई मिर्गी का दौरा था। सबकी नजरें उसके सफ़ेद होती आंखों पर जम गईं, जैसे वह किसी भयानक तब्दीली का पेश खैमा हो। अचानक डॉक्टर ने घबरा कर एक कदम पीछे हटाया और उनके चेहरों पर खौफ के आसार नजर आने लगे। उनके सामने सरदार का बेटा देखते ही देखते एक कुत्ते में तब्दील हो चुका था। यह मंजर देखकर अस्पताल का अमला खौफजदा हो गया और सब वहां से भाग निकले। सरदार के बेटे पर अल्लाह का अजाब नाजिल हो चुका था। आयशा ने अल्लाह से फरियाद की थी और उसका रब उसकी मदद को आ पहुंचा था। यह उसके पति के बदामालियों की सजा थी जो उसे इसी दुनिया में मिल चुकी थी।
आयशा को इस वाक़ये के बाद फौरन अपने माता-पिता के घर वापस भेज दिया गया। उसका दिल दुनिया की रंगीनियों से भर गया था और अब वह हर पल इबादत में मशगूल रहने लगी। उसके दिल में अल्लाह का खौफ और शुक्रगुजारी और भी बढ़ गई। कुछ दिन गुजरे तो सरदार की बीवी आयशा के घर आई। वह बेहद नादिम और शर्मिंदा थी। उसने आयशा के कदमों में गिरकर माफ़ी मांगी और कहा, मेरे बेटे ने तुम्हारे साथ बहुत जुल्म किया, लेकिन मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। आयशा ने फौरन सरदार की बीवी को अपने कदमों से उठाया और कहा, आपका बेटा मेरे साथ जो कुछ भी करता रहा, मैंने उसे दिल से माफ़ कर दिया। अल्लाह बड़ा गफूर और रहीम है। मेरी दुआ है कि अल्लाह पाक उसे भी माफ़ कर दे और उसके गुनाहों को बख्श दे। आयशा के लहजे में कोई शिकवा न था, बल्कि उसके दिल में सिर्फ अल्लाह का खौफ और सब्र था। कुछ दिन बाद आयशा को खबर मिली कि उसका शौहर दुनिया से रुखसत हो चुका है। दोस्तों।